जय श्री राम प्यारे मित्रों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल shreegurucharan पर। दोस्तों, आज के राशिफल कार्यक्रम में मैं आप सभी का स्वागत करती हूं। आज है 2 April 2021, दिन शुक्रवार। यह दैनिक राशिफल चंद्र ग्रह की गणना पर आधारित है। राशिफल निकालते समय पंचांग की गणना और सटीक खगोलीय विश्लेषण किया जाता है। हमारे इस दैनिक राशिफल में सभी 12 राशियों का भविष्यफल बताया जाता है। इस राशिफल के कार्यक्रम को देखकर आप अपनी दैनिक योजनाओं को सफल बनाने में कामयाब रहेंगे। इस राशिफल में आपके लिए नौकरी, व्यापार, लेन देन, परिवार और मित्रों के साथ संबंध, सेहत और दिन भर में होने वाली शुभ और अशुभ घटनाओं का भविष्यफल होता है। मित्रों, यदि आप अपनी कुंडली का फ्री में विश्लेषण करवाकर अपनी समस्या का समाधान पाना चाहते हैं तो आप अपने जन्म की डिटेल्स कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें और अपनी समस्या का समाधान पाएं। आज का सुविचार, अपनी मुस्कुराहट से दुनिया बदलिए, दुनिया से अपनी मुस्कुराहट मत बदलिए। जी हाँ दोस्तों, जिद एक ऐसी दीवार है जो तोड़े नहीं टूटती, लेकिन इससे रिश्ते जरूर टूट जाते हैं। इन्हीं विचारों के साथ दोस्तों, सबसे पहले मेरी तरफ से जिनका आज बर्थडे है या एनिवर्सरी है, उन सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं और बधाइयाँ। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं आज के पंचांग की। विक्रमी संवत 2077, मास चैत पक्ष कृष्ण पक्ष, तिथि पंचमी, वार शुक्रवार, नक्षत्र ज्येष्ठा, योग व्यतिपात, राहु काल का समय सुबह दस बजकर इक्यावन मिनट से बारह बजकर पच्चीस मिनट तक और इस काल में कोई भी शुभ कार्य नहीं किया जाता, इस बात का आप ध्यान रखें। अभिजीत मुहूर्त का समय है दोपहर को 12 बजे से दोपहर के बारह बजकर पचास मिनट तक। दिशा शूल पश्चिम की तरफ है। यदि आप किसी कारणवश इस दिशा में यात्रा कर रहे हैं तो घर से राई खाकर बाहर जाएं, आपकी यात्रा शुभ रहेगी। चलिए दोस्तों, आज का राशिफल जान लेते हैं। उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि आप अपने इष्ट देव या इष्ट देवी का नाम कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें। तो चलिए अब जान लेते हैं आज का राशिफल। शुरुआत करते हैं मेष राशि से। मेष राशि के जातकों के लिए ग्रह स्थिति धनदायक है। भाइयों के साथ मिलकर किसी लाभ संबंधी विषय पर विचार विमर्श होगा। साथ ही आप अपने अंदर भरपूर आत्मविश्वास महसूस करेंगे। परिवार में किसी मांगलिक कार्य संबंधी आयोजन की योजना बन सकती है। आप आलस के कारण मिलने वाली उपलब्धियों को आगे टालने की कोशिश करेंगे, जिसकी वजह से कुछ कार्यों में विलंब हो जाएगा, जिस कारण आपको फाइनेंशियल स्थिति से गुजरना पड़ सकता है। बेहतर यही है कि अपनी ऊर्जा का इस्तेमाल करके सभी कार्य समय पर करते जाएं।
व्यवसाय में नजरिए में समय अनुकूल है। कुछ बाहरी सोर्स से चल रही बातचीत आज कोई अच्छा मौका प्रदान करेगी। कुछ उतार चढ़ाव आएंगे, पर उन पर ध्यान न देकर अपने कार्य करते चलें। नौकरी पेशा लोगों का कार्य क्षेत्र में मान सम्मान रहेगा। सहकर्मियों के साथ हो रही लड़ाई को और आगे ना बढ़ने दें, अपनी शांति का परिचय दें। लव लाइफ की बात करें तो घर का माहौल खुशनुमा बनाए रखने में जीवन साथी का महत्वपूर्ण योगदान रहेगा। आपका उन्हें कोई उपहार देना आपसी संबंधों में और अधिक नजदीकियां लाएगा। स्वास्थ्य आज आपका ठीक रहेगा। गले में इन्फेक्शन जैसी समस्या महसूस हो सकती है। आयुर्वेदिक चीजों का इस्तेमाल आपके लिए अच्छा रहेगा। आज आपका भाग्य अंक दो होगा, शुभ रंग हल्का लाल होगा और आज आप देवी सूक्तम पाठ का पाठ करें, आपके लिए लाभकारी होगा। वृष राशि। वृष राशि के जातकों को कोई खुशखबरी मिल सकती है, जिसकी वजह से मन प्रसन्न रहेगा। अपने अंदर कुछ आलस महसूस करेंगे, परंतु कुछ समय बाद बहुत अनुकूल समय बन रहा है। आपके कार्य स्वतः ही बनते चले जाएंगे और कोई सुअवसर भी आपको प्राप्त होगा। बहुत ज्यादा आत्मकेंद्रित होना तथा बोलचाल में कटुतापूर्ण लहजा कुछ लोगों को नाराज कर सकता है। अपनी इन कमियों में सुधार लाएं। इस समय कोई भी यात्रा प्रोग्राम ना बनाएं, क्योंकि कोई फायदा नहीं होने वाला। व्यवसाय में आज आपका दबदबा बना रहेगा। पार्टनरशिप संबंधी कामों से विशेष रूप से कोई फायदा हो सकता है। सहयोगी आपके मन अनुकूल कार्य करेंगे, आपको शिकायत का मौका नहीं देंगे। नौकरी पेशा लोगों के प्रमोशन के उचित अवसर बन रहे हैं। काम से संबंधित बने कॉन्ट्रैक्ट की वजह से आपके ऊपर तनाव बना रहेगा। परिवार के साथ शॉपिंग तथा घूमने फिरने का प्रोग्राम बनेगा। एक साथ समय बिताकर सभी को प्रसन्नता मिलेगी। प्रेम संबंधों में एक दूसरे की भावनाओं का सामना जरूरी है। आपका स्वास्थ्य ठीक रहेगा। वर्तमान नकारात्मक वातावरण की वजह से अपना ध्यान अवश्य रखें। आज आपका भाग्य अंक होगा पांच, शुभ रंग सफेद होगा और आज आप सिद्धि कुंज का स्रोत का पाठ करें, आपके लिए लाभकारी होगा। मिथुन राशि। मिथुन राशि के जातकों की दिन की शुरुआत ही बहुत खुशनुमा रहेगी। लाभदायक स्थितियां बन रही हैं। साथ ही आपके द्वारा की गई मेहनत में भाग्य भी आपका साथ देगा। अपनी ऊर्जा का भरपूर उपयोग करें। सफलता की वजह से आपके अंदर अहम की भावना आ सकती है। अपनी इस ऊर्जा को सकारात्मक रूप में प्रयोग करें, अन्यथा मानहानि की आशंका है। इस समय खर्चों की अधिकता रहेगी, परंतु खर्चों के साथ इनकम के रास्ते बनेंगे। आपके कर्म और भाग्य दोनों मिलकर आपके लिए बेहतरीन परिस्थितियों का निर्माण कर रहे हैं। इंपोर्ट एक्सपोर्ट से जुड़े व्यवसाय सफल रहेंगे। मार्केटिंग संबंधी कार्यों में अधिक ध्यान देने की जरूरत पड़ेगी। करियर से संबंधित बातों में दिन की शुरुआत में कंफ्यूजन होगा, लेकिन उसे दूर कर पाना भी आपके लिए संभव होगा।
जीवन साथी के स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें। प्रेम संबंधों में नजदीकियां बनेंगी, जिसकी वजह से मन और माहौल दोनों ही प्रफुल्लित रहेंगे। स्वास्थ्य के लिहाज से सिर में भारीपन और दर्द जैसी शिकायत रहेगी। तरल पदार्थों का अधिक से अधिक सेवन करें तथा सर्दी से बचाव रखें। आज आपका भाग्यांक होगा नौ, शुभ रंग हल्का लाल होगा और आज आप दुर्गा देवी की पूजा करें, लाभकारी होगा। कर्क राशि। कर्क राशि के जातक अपनी प्रतिभा को पहचानें। समय आपको परिस्थितियों का सदुपयोग करने की प्रेरणा दे रहा है। अंततः समय की महत्वता को समझकर अपने कार्य पर पूरा ध्यान लगाएं। इस समय बनाई गई योजनाएं निकट भविष्य में शुभ अवसर प्रदान करने वाली हैं। अपने ऊपर अधिक विश्वास और मनमर्जी करना दूसरों के लिए परेशानी का भी कारण बन जाता है। समय के अनुसार अपने स्वभाव में लचीलापन अवश्य लाएं तथा कोई निर्णय लेने से हिचकिचाहट हो सकती है, क्योंकि योजनाएं बड़ी होंगी। पब्लिक डीलिंग से संबंधित कार्य पूरे करने का उत्तम समय है। इस समय अपने काम में अधिक मेहनत की आवश्यकता है, क्योंकि आपने अपने कार्य में जो बदलाव किया है उसके बेहतर परिणाम मिलेंगे। सरकारी सेवारत व्यक्ति किसी भी गैरकानूनी काम में रुचि न लें। काम से संबंधित बातों को पूरा करने के लिए डेडिकेशन दिखाने की जरूरत होगी, तभी आपको सफलता प्राप्त होगी। पति पत्नी के बीच खट्टी मीठी नोकझोंक रहेगी, परंतु इससे आपसी संबंधों में और अधिक नजदीकियां आएंगी। स्वास्थ्य आपका ठीक रहेगा, परंतु अपने विचारों पर ध्यान देने की जरूरत है। सकारात्मक लोगों के तथा परिस्थितियों में अपना समय अवश्य व्यतीत करें। आज आपका भाग्यांक होगा सात, शुभ रंग गुलाबी होगा और आज आप देवी जी का अभिषेक करें, लाभकारी होगा। सिंह राशि। सिंह राशि के जातक आज अपने प्रयासों में बहुत अधिक मेहनत कर सकते हैं, परंतु जल्दी ही परिस्थितियां अनुकूल होने वाली हैं और साथ ही अपने मन की आवाज को सुनें और उस पर अमल करें। जल्दी ही आपको शुभ अवसर प्राप्त होंगे। आपकी शंकालु प्रवृत्ति की वजह से किसी के साथ संबंध खराब हो सकते हैं। अपने विचारों का मंथन करें तथा अपनी इस कमी को सुधारने का भी प्रयास करें। घर में किसी मूल्यवान वस्तु के खराब होने से नुकसान होने की आशंकाएं बन रही हैं, जिससे आपका खर्च बढ़ सकता है। व्यवसाय में आज कार्य समय अनुसार पूरे होते जाएंगे। बाहरी सोर्स से कोई उपलब्धि मिल सकती है, इसीलिए संपर्क सूत्र तथा मार्केटिंग संबंधी गतिविधियों में ध्यान लगाएं। काम की जगह अचानक से बड़ा बदलाव नजर आ सकता है। लव लाइफ की बात करें तो व्यस्तता की वजह से घर परिवार पर अधिक ध्यान नहीं दे पाएंगे, जिसका उलाहना आप पर रह सकता है। प्रेमी प्रेमिकाओं को एक दूसरे की भावनाओं की कद्र करना जरूरी है। स्वास्थ्य के लिहाज से खान पान में बेपरवाही की वजह से आज आपको गैस अथवा अफरा जैसी समस्या रहेगी, जिसकी वजह से स्वास्थ्य संबंधी और भी परेशानियां बढ़ सकती हैं, इसीलिए अपना ध्यान जरूर रखें। आज आपका भाग्यांक होगा दो, शुभ रंग सिल्वर होगा और आज आप दुर्गा जी को अनार का भोग लगाएं, लाभकारी होगा।
कन्या राशि। कन्या राशि के जातक परिवार से संबंधित जिम्मेदारियों को पूरा करेंगे। साथ ही आपके लिए आज संभव हो सकता है कि व्यक्तिगत जीवन से अधिक आपका ध्यान पारिवारिक जीवन पर बना रहेगा। आपके मार्गदर्शन द्वारा आपसे उम्र में छोटे व्यक्ति आसानी से प्रगति देख पाएंगे। प्रॉपर्टी से संबंधित बातों का निर्णय आज ही लें। आप ध्यान रखिए कि भावनाओं में आकर कोई गलत निर्णय ना लें। आज किसी नज़दीकी संबंधी का ही हस्तक्षेप आपके घर और व्यवसाय में दिक्कतें उत्पन्न कर सकता है। आज आप अपने कार्यस्थल पर दूसरों से उम्मीद रखने की बजाय स्वयं ही कार्य को पूरा करने की कोशिश करें। अपने बॉस अथवा सीनियर से संबंध खराब ना होने दें, क्योंकि आपको फायदा उन्हीं से होने वाला है। शेयर मार्केट से जुड़े लोग सावधान रहें, निवेश करने के लिए समय अनुकूल नहीं है। काम में मन ना लगने की वजह से आपको दिया गया टारगेट पूरा कर पाना आज आपके लिए मुश्किल हो सकता है। लव लाइफ की बात करें तो जीवन साथी के साथ पिछले कुछ समय से चल रहे मतभेदों का निवारण होगा तथा संबंधों में पुनः नजदीकियां आएंगी। स्वास्थ्य आज आपका परेशान कर सकता है। सिर दर्द की तकलीफ शाम से आपको सता सकती है, इसीलिए काम के बीच-बीच में कुछ आराम भी लेते रहें। आज आपका भाग्यांक होगा दो, शुभ रंग सुनहरा होगा और आज आप देवी मंदिर में घी का दीपक जलाएं, आपके लिए लाभकारी होगा। तुला राशि। तुला राशि के जातक अपनी योजनाओं में कुछ बदलाव लाएंगे जो कि उचित रहेंगे। इस समय आपका कोई निर्णय बहुत ही पॉजिटिव रहेगा। विद्यार्थियों तथा युवाओं को कंपटीशन के क्षेत्र में सफलता मिल सकती है, इसीलिए भरपूर मेहनत करते रहें। आपके द्वारा लिया गया निर्णय आपके लिए भाग्यशाली साबित होगा। कोई प्रॉपर्टी संबंधी कार्य भी बन सकता है। अगर पॉलिसी आदि में पैसा लगाने की सोच रहे हैं तो तुरंत निर्णय लीजिए, परिस्थितियां अनुकूल हैं। व्यवसाय में पार्टनरशिप संबंधी बिजनेस में आपको सारी व्यवस्था देखनी पड़ेगी और साथ ही किसी जिम्मेदारी को बखूबी निभाने से आप खुश भी रहेंगे। कर्मचारियों के साथ संबंध ना खराब होने दें, क्योंकि उन्हीं की वजह से आपके काम में गति रहेगी। लव लाइफ की बात करें तो प्रेम संबंधों में गलतफहमियों की वजह से भावनात्मक अलगाव रह सकता है। साथ ही एक दूसरे पर विश्वास रखना आपके लिए जरूरी होगा। वैवाहिक संबंधों में सुखद स्थितियां रहेंगी। आज आपको नसों में खिंचाव की वजह से शरीर में कहीं दर्द रह सकता है। योगा और व्यायाम अवश्य करें। आज आपका भाग्य अंक होगा पांच, शुभ रंग नारंगी होगा और आज आप देवी सूक्त का पाठ करें, लाभकारी होगा। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के जातक पिछले कुछ समय से चल रही योजनाओं को कार्य रूप देने के लिए आज बहुत उचित समय है। आत्ममंथन करें तथा प्रतिदिन की जिंदगी से हटकर खुद की दबी हुई क्षमताओं के बारे में सोचें और उन्हें जागृत करें।
एकाग्रता की कुछ कमी रहेगी, जिस कारण से आप अपने आय साधनों को मजबूत नहीं कर सकते। मन में अकारण ही गुस्सा और चिड़चिड़ापन महसूस होगा, परंतु यह क्षणिक भर का ही है। आप इन कमियों पर काबू पाकर पुनः अपने काम पर ध्यान देंगे। भाग्य को दोष न देकर वक्त की आपको समझने की जरूरत है। व्यवसाय में गतिविधियों में अपने सहयोगियों की सलाह को सर्वोपरि रखें। आर्थिक मामलों में निवेश करने के लिए समय अनुकूल है। इस समय अपने प्रतिद्वंदियों को परास्त करने में सक्षम रहेंगे। काम से संबंधित नया अवसर प्राप्त होने की वजह से आज आपको काम में उत्साह बढ़ सकता है। जीवन साथी को अपनी योजनाओं और कार्यों में शामिल करना आपके लिए भाग्यवर्धक साबित होगा। किसी के द्वारा मिला लव प्रपोजल स्वीकार करने से पहले व्यक्ति के बारे में पूरी जानकारी भी हासिल करें। स्वास्थ्य आपका ठीक रहेगा। सिर्फ और सिर्फ मन में कुछ नकारात्मक विचार जन्म ले सकते हैं, जिसकी वजह से मनोबल में कमी आएगी। आज आपका भाग्य अंक होगा तीन, शुभ रंग हल्का गुलाबी होगा और आज आप दुर्गा जी का अर्चन करें, लाभकारी होगा। धनुराशि। धनुराशि के जातक आज आराम और मनोरंजन के मूड में रहेंगे। सामाजिक कार्यों से संबंधित कोई नजदीकी यात्रा करनी पड़ सकती है। इस समय प्रॉपर्टी में पैसा लगाने के लिए समय अनुकूल है। ज्यादा सोचने विचारने में समय लगाने से परिस्थितियां हाथ से निकल सकती हैं। दूसरों की बातों में ना आकर अपने निर्णय को ही सर्वोपरि रखें। किसी की गलत सलाह आपके लिए नुकसानदायक रहेगी। व्यवसायिक मामलों में कुछ रुकावटें आने के बाद ही कार्य बनेंगे। इस समय ज्यादा मुनाफा कमाने की होड़ में ना रहें, बल्कि जितना भी लाभ हो उसमें तसल्ली करें। नौकरी पेशा लोगों का अपने कोई लक्ष्य पूरा होने से तनाव दूर होगा, साथ ही काम से संबंधित बातों में प्रगति नजर आएगी। लव लाइफ की बात करें तो जीवन साथी का आपके प्रति भावनात्मक लगाव आपके संबंधों में मजबूती लाएगा। व्यवसायिक तनाव को अपने घर परिवार पर हावी ना होने दें। युवाओं की मित्रता और अधिक गहरी होगी। आज आपको छाती में जलन और दर्द की दिक्कत होगी, जिसकी वजह से गैस और बदहजमी हो सकती है। आज आपका भाग्य अंक होगा चार, शुभ रंग सफेद होगा और आज आप देवी सूक्त का पाठ करें, लाभकारी होगा। मकर राशि। मकर राशि के जातक आज परिवार के किसी व्यक्ति के विवाह आदि के प्रश्न की वजह से अशांति महसूस करेंगे। अपना हर निर्णय लेते समय आप दूसरों के विचारों को अधिक ध्यान देते हैं, जिसकी वजह से आपकी बात में पूरी तरह से खुशियां पाना आपके लिए कठिन हो जाता है। अपनी भावनाओं को, अपने निर्णय को अधिक ध्यान दें। घर में नवीनीकरण अथवा सुधार संबंधी कार्य शुरू करने के लिए समय अनुकूल है, परंतु उचित बजट बनाकर रखें। प्रैक्टिकल होकर कोई निर्णय लेने से उत्तम रिजल्ट मिलेंगे। कार्यक्षेत्र में सभी काम सुचारू रूप से होते जाएंगे, लेकिन निगरानी रखनी जरूरी है। लापरवाही नुकसान दे सकती है। किसी सहयोगी का नकारात्मक रवैया परेशान का, परेशानी का कारण बनेगा। मार्केटिंग संबंधी कामों को स्थगित रखें।
उच्च शिक्षा से संबंधित प्रयत्न आपके द्वारा बढ़ाए जा सकते हैं, इस कारण आपको अच्छा पद प्राप्त हो सकता है। लव लाइफ की बात करें तो पारिवारिक वातावरण खुशनुमा बना रहेगा। बीते समय के मित्रों से अचानक की गई मुलाकात पुरानी यादें ताज़ा करेगी और साथ ही मन प्रफुल्लित रहेगा। स्वास्थ्य आज आपका उत्तम रहेगा तथा आप स्वयं को शारीरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ और ऊर्जावान महसूस करेंगे। आज आपका भाग्यांक होगा आठ, शुभ रंग आपका क्रीम कलर होगा। आज आप देवी जी को जल चढ़ाएं, लाभकारी होगा। कुंभ राशि। कुंभ राशि के जातक किसी भी कार्य में दिक्कत आने पर पिता या पिता समान व्यक्ति की सलाह आपके लिए बहुत ही उचित रहेगी। कुछ समय से चल रही नेगेटिव परिस्थितियों में आज सुधार आएगा और आपने अपने परिवार को सुरक्षा प्रदान करने के लिए जो नियम बनाए हैं वे तारीफ के काबिल रहेंगे। आपका अपने कार्य में जल्दबाजी करना और गुस्सा आना आपके बनते कामों को बिगाड़ सकता है। अपनी इस ऊर्जा का पॉजिटिव रूप में उपयोग करें तो आपको बहुत अच्छा मुनाफा होगा। अपने सामान का विशेष ध्यान रखें, कोई महत्वपूर्ण वस्तु आपकी खोरी खो जाने के संकेत बन रहे हैं। कंप्यूटर और मीडिया से जुड़े व्यवसाय में आज कुछ शुभ अवसर प्राप्त होंगे, परंतु नया काम शुरू करने का उचित समय नहीं है। पैसे से संबंधी कोई भी लेन देन करते समय सावधानी बरतनी जरूरी है। नौकरी में किसी सहयोगी के साथ वाद विवाद जैसी स्थिति बन सकती है। काम से संबंधित मिला अवसर शुरुआत में तकलीफ देगा, लेकिन बड़ा आर्थिक फायदा जल्दी ही दिलवा सकता है। परिवार के साथ कुछ मनोरंजन संबंधी प्रोग्राम अवश्य बनाएं, इससे पारिवारिक वातावरण खुशनुमा और मधुर बना रहेगा। प्रेम संबंधों में भी नजदीकियां आएंगी। आज आपको ब्लड प्रेशर संबंधी दिक्कतें होने से दिनचर्या अस्त व्यस्त हो सकती है। आयुर्वेदिक चीज़ों का अपने खान पान में अधिक से अधिक इस्तेमाल करें। आज आपका भाग्यांक होगा चार, शुभ रंग आपका कमल पुष्प होगा और आज आप देवी का अर्चन करें, लाभकारी होगा। मीन राशि। मीन राशि के जातक आज अपने सौम्य तथा सहज स्वभाव द्वारा किसी भी परिस्थिति को अपने पक्ष में करने में सक्षम रहेंगे। संतान की किसी समस्या का हल मिलने से राहत मिलेगी, साथ ही किसी मांगलिक समारोह में आने का अवसर भी प्राप्त होगा। लाभ के साथ साथ व्यय की भी स्थिति बनेगी, इसीलिए अनावश्यक खर्चों पर रोक लगाना जरूरी है। बच्चों की गतिविधियों तथा संगत पर भी अवश्य नजर रखें। किसी नजदीकी संबंधी द्वारा कोई शुभ अवसर आपको मिल सकता है, जिससे आपका मन खुश भी रहेगा। व्यवसायिक कार्यों में कुछ अवरोध आएंगे, परंतु यह तत्कालीन है, इसीलिए ज्यादा तनाव लेने की जरूरत नहीं है। किसी नए काम को शुरू करने के लिए अभी समय उचित नहीं है। नौकरी पेशा लोगों के लिए ऊपर काम का बोझ बढ़ेगा और यह समय धैर्य बनाकर रखने का है।
पार्टनरशिप में किया गया काम फायदा दिलाएगा और आपका करियर और भी बेहतर बनेगा। किसी भी असमंजस की स्थिति में जीवन साथी तथा परिवारजनों की सलाह अवश्य ही लें, आपको अवश्य ही उचित सलाह मिलेगी और आप किसी बेहतर नतीजे पर पहुंचेंगे। आज आप अपने अंदर किसी भी प्रकार की हीन भावना महसूस ना करें। इस समय आपके मन और शरीर को आराम की आवश्यकता है। ज्यादा ध्यान मेडिटेशन और योगा पर लगाएं। आज आपका भाग्यांक होगा एक, शुभ रंग सफेद होगा और आज आप दुर्गा जी को लाल पुष्प अर्पित करें, लाभकारी होगा। मित्रों, इस वीडियो में दी गई जानकारी यदि आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और कमेंट में अपना सुझाव अवश्य दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद। जय माता दी।